1985 से बहुजन समाज पार्टी से जुड़े रहे राजेश गौतम ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है। लखनव में समर्थकों के साथ उन्होंने कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अजय कुमाल लल्लू की मौजूदगी में सदस्यता ग्रहड की। वही कानपूर पहुँचने पर राजेश गौतम ने बताया कि बहुजन समाज पार्टी में विविन पदों पर रहते हुए काम किया। लेकिन वर्तमान में जिस तरह से दलितों के हकोग के साथ विश्वाश कहात हो रहा है उसको रोकने के लिए कॉंग्रेस के अलावा कोई अन्य पार्टी दिखाई नहीं दे रही है। OBC पर और अकलियत के लोगों पर उनके हक और हुकुकों पर जो हमने हो रहे हैं। उसमें हमको कोई दूसरी पार्टी दलितों अकलियत और OBC के लोगों के लिए लड़ती हुई नहीं दिखाई पड़ी। मैंने देखा कि इस समय आखिल भारतिय कांग्रेश पार्टी एक मात्र ऐसी पार्टी है जो वर्त मान में सरकार की जयस्तियों से लड़ती हुई दिखलाई पड़ रही है। तो ऐसी सिती में हम लोगों ने मानेनिया सोनिया गांधी की नेतत में जो भारती राष्टी कांग्रेश चल लही है। उसकी ओर हमने और हमारे सिच्छक संग्ठन के समस्सातियों और दली समाज के तवाम लोगों ने पार्टी को जोईन करने का निर्ड़े लिया। और परसों हमने प्रदेश अध्यच शिरी आजय सिंग लल्लू के निर्देशा अनुसार वहां के कांग्रेश के प्रांती को शाध्यच शिरी सतीस अजमानी के हातों हम लोगों ने सदस्ता ग्राड की और अब हम लोग कांग्रेश में रहे कर लोगतंत्र को बचाने के जा हरी चुलोग्ट एड़गं लुवश्ट एगरा वडिञी है अनुसार गांत्र कांग्रेश कर दो लोग धुमानी कुलzur ₮ल।